ओम शांति। बाप दादा मधुबन। आज के मधुर मुरली सत्रह आठ दो हजार तेईस। मीठे बच्चे, तुम्हें मुख से कुछ भी बोलना नहीं है। सच्चे दिल से एक बाप को निरंतर याद करना है। सच्चे दिल पर ही साहिब राजी है। प्रश्न, सबसे अच्छा मैनर कौन सा है? किस देवताई मैनर्स को तुम्हें धारण करना है? उत्तर, सदा हर्षित रहना बहुत अच्छा मैनर है। देवताएं सदा हर्षित रहते हैं, खिलखिला कर हंसते नहीं। आवाज़ से हंसना भी एक विकार है। तुम बच्चों को याद की गुप्त खुशी रहनी चाहिए। सर्विस की सफलता के लिए अनासक्त वृत्ति चाहिए। नाम रूप की बदबू जरा भी ना हो। बुद्धि बहुत स्वच्छ चाहिए। इसी धारणा से जब सर्विस करते दूसरों को आप समान बनाते हो, चेहरा हर्षित रहता है। गीत, ना वह हमसे जुदा होंगे, ना हम उनसे जुदा होंगे। ओम शांति। बच्चे जानते हैं सो भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार, क्योंकि कहा जाता है सच्चे दिल पर साहिब राजी। दिल भी आत्मा में है ना, तो सच्चे साहब को याद करो तो सुख मिलेगा। याद माना अंदर में बाप को याद करना है। आज की मुरली से मुख्य दस पॉइंट। पहली पॉइंट, जप का अर्थ यह नहीं है कि मुख से कुछ बोलते रहो, नहीं, याद करते रहो तो बहुत सुख मिलेगा। औरों को भी आप समान बनाना है। दूसरी पॉइंट, आशिक माशुक को, माशुक आशिक को याद करते हैं बस, और कहाँ बुद्धि नहीं जाती। धंधा धूरी भी करते हैं, परंतु दिल एक साथ रहती है, वह पवित्र याद है। तीसरी पॉइंट, इस ज्ञान में भी सच्चे आशिक बहुत थोड़े हैं। माया ऐसी है जो नाक से पकड़ लेती है। दृष्टांत दिया हुआ है अंगद का, रावण का। चौथी पॉइंट, जैसे चूहा काटता है, फूंक ऐसी देता है जो पता भी नहीं पड़ता है, ऐसे माया भी बड़ी ज़बरदस्त है। जो कोई बेकायदे चलन चलते हैं तो अंदर से ही बुद्धि को गुप्त ताला लगा देती है। पांचवी पॉइंट, बाबा को याद करने का बड़ा अभ्यास चाहिए। बाप में पूरा पूरा लब चाहिए। छठी पॉइंट, तुमको सर्विस करनी है अनासक्त होकर, भल कोई कितना अच्छा बच्चा है, परंतु ऐसे नहीं कि उनके नाम रूप में फंसना पड़े।
इससे बड़ा नुकसान कर देते हैं। सातवीं पॉइंट, अब तुम जानते हो हम आत्मा हैं, इस पुराने शरीर से मोह नहीं रखना है। यह तो विकारी संबंध है ना। दुनियावी बातों से अपनी बात न्यारी है। आठवीं पॉइंट, बाबा रूप भी है, बसंत भी है। तुम बच्चे भी जितना रूप बनते जाएंगे उतना ज्ञान की धारणा होगी। पहले आत्मा को पवित्र बनाना है। नौवीं पॉइंट, देह अभिमानी बनने से ही तुम भूलते हो। तुमको बार बार कहा जाता है अपने को आत्मा समझो, बाप को निरंतर याद करो। दसवीं पॉइंट, बाबा ही सुनाते हैं, यह भी कहते हैं मेरी महिमा नहीं करना, महिमा सारी शिव बाबा की है। उनको याद करने से ही पूरा विकर्माजीत बनेंगे। याद करना है और चक्र फिराना है। सुदर्शन चक्रधारी पूरे अंत में बनते हैं नंबरवार। अच्छा, धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, बाप को साथ रखने की युक्ति रचनी है। भोजन पर याद में रहना है। अशरीरी बनने का अभ्यास करना है। अपनी पुरानी देह से भी लब नहीं रखना है। दूसरी पॉइंट, बाप का पूरा रिकॉर्ड रखना है। अहंकार में नहीं आना है। नाम रूप की बीमारी से सदा दूर रहना है। ज्ञान योग में मस्त रहना है। वरदान है आज का, सब कुछ बाप हवाले कर संगम युगी बादशाही का अनुभव करने वाले अविनाशी राज तिलक अधिकारी भव। आजकल की बादशाही या तो धन दान करने से मिलती है या वोटों से मिलती है, लेकिन आप बच्चों को स्वयं बाप ने राज तिलक दे दिया। बेपरवाह बादशाह, यह कितनी अच्छी अच्छी स्थिति है। जब सब कुछ बाप के हवाले कर दिया तो परवाह किसकी होगी बाप को। लेकिन ऐसे नहीं कि थोड़ा थोड़ा कहीं अपनी अथॉरिटी को या मनमत को छिपा कर रखो। अगर श्रीमत पर है तो बाप हवाले है। ऐसे सच्चे दिल से सब कुछ बाप हवाले करने वाले डबल लाइट अविनाशी राज तिलक के अधिकारी बनते हैं। स्लोगन है आज का, एक एक वाक महावाक हो, कोई भी बोल व्यर्थ ना जाए, तब कहेंगे मास्टर सदगुरु। ओम शांति।